नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel PCMB digital Gurukul पर, experience the holistic learning. Friends, आज हम लोग Class 10th की बात करने वाले हैं दोस्तों। 29 December की ये वर्कशीट है, worksheet number 71। It's a revision plan about resources and development, कि रिसोर्स कैसे होंगे और उसको हमें डेवलपमेंट में कैसे इस्तेमाल करना है, उसके ऊपर यहाँ बात होगी। आइए पहले 5 क्वेश्चन हम करते हैं दोस्तों। So friends, starting with the first question was what are the resources and write a note on classification. तो देखिए दोस्तों, रिसोर्सेज इज ए सोर्स और सप्लाई जहाँ से बेनिफिट हमें मिलता है और जिसकी कुछ यूटिलिटी होती है, फ़ायदा होता है, उसको हम रिसोर्स कहते हैं। क्लासिफिकेशन क्या होती है? ओरिजिन के बेस पर हम दो कह सकते हैं। एक जो जैविक आते हैं जिसको हम कहते हैं बायोटिक, जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं हमारे एनवायरनमेंट में, all living organism in our environment are called as biotic resources like trees, animals and insects. दूसरे होते हैं अजैविक, एबायोटिक रिसोर्सेज, जिसमें on no living things present in our environment, उसको हम कहते हैं एबायोटिक, जैसे earth, air, water, metal and rocks. Friends, on basis of exhaustibility अगर हम बात करते हैं कि कौन सी चीज़ एक बार यूज होने के बाद खत्म हो जाएगी और कौन सी बनी रहेगी, तो there are certain renewable sources that can be replenished within the future are called as renewable, जो दोबारा आप बना सकते हो, रिगेन कर सकते हो। जैसे एग्रीकल्चर, खेती आपने ज़मीन पर करी, बार बार कर सकते हो, क्रॉप्स बार बार उगा सकते हो, वाटर, फॉरेस्ट, वाइल्ड लाइफ। और कुछ ऐसे भी रिसोर्सेज हो सकते हैं जो दोबारा रिप्लेनिश या दोबारा नहीं बन सकते फ्यूचर में, उनको कहते हैं नॉन रिन्यूएबल। जैसे कोयला के खदान और ये सब एक बार यूज़ होगी तो दोबारा आप नहीं बना पाएंगे उनको इतनी आसानी से। ऑन बेसिस ऑफ डेवलपमेंट अगर हम बात करते हैं तो पोटेंशियल सोर्सेज होते हैं जो टेक्नोलॉजी के लिए अवेलेबल होते हैं लेकिन यूज़ नहीं किए जाते रीजनेबल स्केल पर। एग्जाम्पल इसका होता है दोस्तों सोलर एनर्जी, ठीक है, कि पोटेंशियल सोर्स है, हो सकता है यूज़ बट अभी यूज़ नहीं किया जा रहा है। डेवलप्ड सोर्सेज जो ऑलरेडी यूज़ हो रहे हैं, जो करंटली यूज़ में है, जैसे कोयला और पेट्रोलियम। हम अपने देश में भी देख सकते हैं कि सोलर एनर्जी पर बहुत फोकस है रिसेंट इंडिया गवर्नमेंट या बीजेपी गवर्नमेंट का, और डेवलप्ड रिसोर्सेज को धीरे धीरे कम करने की कोशिश की जा रही है क्योंकि ज़्यादातर डेवलप्ड रिसोर्सेज नॉन रिन्यूएबल हैं। उसके बाद हम ऐसा भी कह सकते हैं कुछ रिसोर्स स्टॉक होते हैं जो रिसोर्सेज तो हैं जैसे हाइड्रोजन का फ्यूल, लेकिन अभी उनके लिए हमारे पास टेक्नोलॉजी नहीं है कि हम उसका इस्तेमाल कर पाएँ। ओनरशिप के बेस पर भी हो सकता है कुछ रिसोर्सेज के ऊपर किसी इंडिविजुअल का, किसी कंपनी का कब्जा होता है, तो कुछ पर कम्युनिटी का या इंटरनेशनल रिसोर्सेज का भी कब्जा रहता है फ्रेंड्स। तो भाई इस तरीके से हमने पहला क्वेश्चन कर लिया कि रिसोर्सेज में जैविक, अजैविक, बायोटिक एंड एबायोटिक, एग्जॉस्टिबिलिटी के हिसाब से एक रिन्यूएबल जो यूज़ होंगे बार बार, एक नॉन रिन्यूएबल जो यूज़ नहीं होंगे। स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट के हिसाब से एक रिसोर्स जो पोटेंशियल है जो अब इतना यूज़ नहीं हो पा रहा है, एक जो ऑलरेडी यूज़ हो रहा है और एक जो स्टॉक में है जिसकी अभी अपने पास टेक्नोलॉजी नहीं है।
Describe the various factors responsible for soil formation. मृदा बनने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो यहाँ पर हमें डिस्कस करने हैं फ्रेंड्स। तो soil, the upper layer of earth, सबसे ऊपरी परत होती है पृथ्वी की, जिसमें प्लांट्स जो होते हैं ग्रो करते हैं, ब्लैक और डार्क ब्राउन मटेरियल, ठीक है, उस पर ग्रो करते हैं प्लांट, ठीक है। और कैसा मटेरियल होता है? डार्क और ब्राउन, जो मृदा होती है या सोयल होती है। टिपिकली कंसिस्टिंग ऑफ, इसके अंदर क्या क्या होता है नॉर्मली सॉइल के अंदर? नॉर्मली क्ले होता है और रॉक पार्टिकल्स, मिट्टी और रॉक पार्टिकल्स होते हैं, इसको हम कहते हैं सॉइल। क्या फैक्टर्स होते हैं? तो पेरेंट मटेरियल, पहले तो बात तो जो मटेरियल है क्ले या रॉक वो कहाँ से है, तो ये डिपॉजिट होता है बाय स्ट्रीम्स और डिराइव्ड फ्रॉम वेदरिंग, या तो जो नदियों के साथ बहकर आती है चीज़ें, या जब रॉक्स गिरती हैं या टूटती हैं छोटे हिस्सों में तब मिट्टी बन सकती है। सोयल का जो कलर होता है या पार्टिकल साइज, ये सब उसके अंदर जो केमिकल एलिमेंट्स हैं कहाँ से वो आया है, किस प्रकार के पहाड़ से आया है, उसी से डिसाइड होता है कि कैसा होगा दोस्तों। नेक्स्ट इज क्लाइमेट, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है सोयल फॉर्मेशन में, क्योंकि ख़राब क्लाइमेट होता है तो वेदरिंग ज़्यादा होती है, it affect rate of weathering of parent rock. Role of precipitation, ये बात भी सही है कि केमिकल एलिमेंट्स कितना प्रेसिपिटेट करेंगे और एक जगह पर कितना इकट्ठा होंगे उससे भी डिसाइड होगा। It also modifies the composition, कि सोयल की कंपोजिशन क्या होगी। टेम्परेचर का रोल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि टेम्परेचर कंट्रोल करता है कितना पानी गिरेगा सॉइल सरफेस पे, as well as the soil it increase the rate of reaction such as chemical reactions. Soil erosion में भी इसका रोल रहता है, तो इसलिए इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इसका। साथ में एवोपरेशन और बायोलॉजिकल प्रोसेसेस भी, जैसे कि ऑस्मोसिस वाले, प्लाज्मोलाइसिस वाले, श्रिंकिंग और स्वेलोइंग, तो ये सब भी इससे इफेक्ट होता है। बायोटा जो होता है उसका मतलब होता है flora, fauna and micro organisms. Biotic conjunction यानी कि जो बायोलॉजिकल वहाँ पे जीव हैं वो भी बहुत हद तक डिसाइड करते हैं या मॉडिफाई करते हैं पेरेंट मटेरियल को, जिसको क्या बनानी है, सॉइल। तो हमारे पास चार से पांच यहाँ पर चीज़ें हैं दोस्तों। सबसे पहले पेरेंट मटेरियल कि कौन से मटेरियल से सॉइल बनी है। दूसरा है क्लाइमेट, कि कैसा क्लाइमेट था उसके बेस पर चीज़ें बदलती है वेदरिंग इफेक्ट होने से, प्रेसिपिटेशन से बदलती हैं, टेम्परेचर से बदलती है और बायोटिक फ्लोरा और फोना से बदलती है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बोर्ड के लिए ध्यान रखिएगा। Next question is friends, mention about some of the environmental issues जो अराइज हो सकते हैं नॉन जुडिशियस यूटिलाइजेशन से, कि अगर हम ठीक से इस्तेमाल ना करें रिसोर्सेज का अपने डेवलपमेंट में तो क्या समस्याएं आएंगी। तो देखिए क्या समस्याएं आएंगी बच्चों। डिफोरेस्टेशन, पेड़ कटने लग जाएंगे, पेड़ कम हो जाएंगे। डेजर्टिफिकेशन, ज़्यादा एरिया मरुस्थल बनने लग जाएगा। बहुत सारी स्पीसीज जो उन फॉरेस्ट पर डिपेंडेंट थी वो एक्सटिंक्ट हो जाएंगी या गायब हो जाएंगी। लोगों को ज़बरदस्ती जो आदिवासी लोग वहाँ रह रहे हैं उनको हो सकता है माइग्रेट करना पड़े। मिट्टी जो है उसका इरोजन होने के पूरे चांसेस हैं। ऑयल और कोयला के जो ख-, खदान है वो कम हो जाएंगे।
ओजोन लेयर डिप्लीशन यानी कि जो ओजोन की परत में छेद है उससे यूवी रेज अंदर आएंगे और ग्लोबल वार्मिंग बढ़ाएंगी, ग्रीन हाउस गैसेस बढ़ेंगी, ये भी हो सकते हैं। और नेचुरल हैजार्ड्स भी हो सकते हैं, और ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो मेटल और मिनरल का डिप्लीशन भी हो सकता है। तो ये बहुत सारी हमारे सामने समस्याएं हैं कि अगर हमने ठीक से इस्तेमाल नहीं किया तो पेड़ कम हो जाएंगे, स्पीसीज कम हो जाएंगी, माइग्रेशन करना पड़ेगा, सॉइल का इरोजन होगा, ओजोन लेयर चली जाएगी, बहुत सारी दिक्कतें आ सकती हैं। Let's move to the next question friends. Consequences of environmental degradation do not respect national और स्टेट बाउंड्रीज। तो भाई जो इन्वायरमेंट को नुकसान होता है वो ऐसा नहीं होता कि सिर्फ अगर इन्वायरमेंट को आप नुकसान करो तो सिर्फ आप ही को होगा, सबको होगा। जैसे अगर यूवी रेज हट रही है पृथ्वी के ऊपर से या डिप्लीशन हो रही है ओजोन रेज, ओजोन का, जिसकी वजह से यूवी रे एंटर कर रही है, अगर यूवी रेज नहीं आ पा रही तो फ़ायदा भी सबको, और यूवी रेज अगर आ रही हैं तो ग्लोबल वार्मिंग भी पूरे अर्थ को डिफेक्ट कर रही है। जैसे दिल्ली में हर साल इन्वायरमेंटल पंजाब या हरियाणा की वजह से जो पोल्यूशन आते कहते हैं, इस तरीके की चीज़ें बहुत कॉमन है। तो भी देखो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन जो होता है do not respect national और state boundaries because it is not a regional और नेशनल इशू, क्योंकि ये किसी एक क्षेत्र या देश का इशू नहीं है। एक्चुअली ये एक ऐसा इंटरनेशनल इशू है। जैसे इन्वायरमेंटल डिग्रेड होने से ग्लोबल वार्मिंग जो है वो सबके बढ़ रही है, एसिड रेन बढ़ रही है, ओजोन लेयर डिप्लीशन हो रही है, तो इस सभी कारणों से सभी लोग अफेक्ट होते हैं, which can not be controlled, इसको कोई बाउंड्री कंट्रोल नहीं कर सकती है। हमारा फ्यूचर जो है सबका साथ ही है, पूरी ह्यूमन प्रजाति का, इसलिए हमारा रोल है कि हम डेवलपमेंट को सस्टेन करें जो सभी मैनकाइंड के लिए ज़रूरी है। साथ ही साथ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि हम डेवलपमेंट के साथ अपने इन्वायरमेंट को नुकसान ना पहुंचाएं, ठीक है। और ये आजकल बहुत सारी कंट्रीज़ में क्योटो प्रोटोकॉल्स वगैरह बनाए गए हैं और बहुत सारे पेरिस प्रोटोकॉल्स प्रोटोकॉल्स हैं कि भाई इस तरीके के काम हमें नहीं करना है। तो हमें क्या समझ में आया बच्चों? हमें समझ में आया कि इन्वायरमेंट डिग्रेड होने से सभी को एक साथ नुकसान पहुंच सकता है। आपको कुछ मेजर सजेस्ट करने हैं जिससे लैंड डिग्रेडेशन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो क्या कर सकते हो, जो समस्याएं आनी थी उनको नहीं आने देंगे। जैसे डिफोरेस्टेशन होना था तो एफोरेस्टेशन कर दो, बहुत सारे ट्री प्लांट कर दो, मैनेजमेंट कर दो कि घास वगैरह ज़्यादा ना खाई जाए ना काटी जाए। जो आपको लग रहा था मेटल एक्टिविटीज़ ख़त्म हो जाएंगी या कोयले का सोर्स नॉन रिन्यूएबल वाले ख़त्म हो जाएंगी, तो माइनिंग एक्टिविटीज़ पे कंट्रोल रखो कि इतना ही करना है। जो इंडस्ट्रीज से एफ्लुएंट्स या वेस्ट आता है उसको प्रॉपर डिस्चार्ज करो, डायरेक्ट नदी में मत डालो, वरना ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड कम होने की वजह से फिशेस के लिए। अपनी वेस्ट लैंड्स का जो बंजर ज़मीनें हैं, ख़राब ज़मीनें हैं, उनका अच्छे से इस्तेमाल करें, स्टेबलाइज करें थॉर्नी बुशेस का, और शेल्टर बेल्ट्स भी प्लांटिंग के लिए बनाएं कि उनको कोई जल्दी से खराब वो ना हो इन्वायरमेंट के कारण, इन्वायरमेंटल कंडीशंस के कारण। आइए दोस्तों अब सोर्स बेस्ड क्वेश्चंस करते हैं। तो इसमें हमने क्या देखा इस क्वेश्चन में, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना और अपने रिसोर्सेज को ठीक से इस्तेमाल करना हमने क्वेश्चन फाइव में सीखा।
So we did five question friends. Now let's back get to the source friends. Planning is widely accepted strategy for judicious. तो भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अच्छे से रिसोर्सेज का इस्तेमाल करने के लिए एक अच्छी स्ट्रैटेजी बनाएं। It has importance in a country like India which has enormous diversity in the availability of resources. और भारत जैसे देश के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है जहाँ पर बहुत ज़्यादा डाइवर्स फॉर्म में बहुत ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रिसोर्सेज हैं। जैसे कुछ रीजन्स में भारत के कुछ हिस्सों में कुछ रिसोर्सेज ज़्यादा हैं लेकिन कुछ कम हैं। फॉर एग्जांपल अगर हम देखते हैं कि कुछ रीजन्स हैं जो सेल्फ सफिशिएंट हैं रिसोर्सेज की अवेलेबिलिटी में, जैसे अभी आप नीचे एग्जाम्पल पढ़ेंगे, और कुछ है जिनके पास शॉर्टेज है ज़रूरी रिसोर्सेज के संसाधन की। फॉर एग्जाम्पल झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, इनके पास बहुत सारे मिनरल्स और कोल डिपॉजिट्स प्रेजेंट हैं। अरुणाचल प्रदेश के पास पानी बहुत ज़्यादा है लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट वहाँ पर नहीं है। राजस्थान के पास सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी है लेकिन पानी का रिसोर्स नहीं है। तो हमने देखा ना इनॉर्मस डाइवर्सिटी है कि राजस्थान के पास पानी नहीं है लेकिन सोलर एनर्जी है, अरुणाचल के पास पानी है बाकी डेवलपमेंट नहीं है, मध्य प्रदेश के पास मिनरल डिपॉजिट्स हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रिसोर्सेज डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ में इंडिया में हैं। इसी वजह से हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, हम कहते हैं कि दोस्तों स्टूडेंट्स कि भाई ये जो है इनॉर्मस डाइवर्सिटी है भारत में। जैसे जो भारत का कोल्ड इलाका है लद्दाख, वो भारत के बाकी कंट्री से अलग सा ही है। इट इज़ वहाँ पे बहुत रिच कल्चरल हेरिटेज है, सांस्कृतिक तौर पे बहुत विकसित है वो, पर वहाँ पर पानी की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। तो इस जब इतना सब कुछ डिफरेंट डिफरेंट है तो भाई हमें एक प्लान करना पड़ेगा कि बैलेंस्ड रिसोर्स प्लानिंग हो नेशनल लेवल पर, रीजनल और लोकल लेवल पर, कि सबको चीज़ें बराबर बराबर बट सकें। आइए अब कुछ सवालों के जवाब करते हैं friends. So friends for the first question, why is resources planning necessary? अगर हम आंसर ढूंढना चाहते हैं तो balanced resource planning is necessary due to enormous diversity की कहीं कम है कहीं ज़्यादा है, अगर नहीं करेंगे तो ख़राब हो जाएगा सब कुछ, अच्छे से किसी भी स्टेट को नहीं मिलेंगी चीज़ें। लद्दाख के करेक्टरिस्टिक बताएं तो भाई लद्दाख कोल्ड डेजर्ट एरिया है, वो रिलेटिवली आइसोलेटेड एंड कंट्री से, रिच कल्चरल हेरिटेज है उसकी, पर पानी और विटल मिनरल्स में उसके पास कमी है। वो इंडियन स्टेट बताएं जहाँ पे कोल बहुत ज़्यादा है तो झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, हम जानते ही हैं। वो इंडियन स्टेट्स बताएं जहाँ पर आपको अबंडेंट वाटर नहीं मिलेगा तो राजस्थान और लद्दाख में आपको अबंडेंट वाटर रिसोर्सेज नहीं मिलेंगे फ्रेंड्स। इसी के साथ ये वर्कशीट समाप्त होती है फ्रेंड्स। अपने दोस्तों के साथ स्टूडेंट्स ज़रूर इसको शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब चैनल को अवश्य करें दोस्तों। Have a good day friends, take care of yourself. Thank you for watching the video. Have a good day.